नमस्कार, मैं कपिल पटेल आप सभी का Atharva Academy में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप सभी को पता है कि हम Madhya Pradesh लोक सेवा आयोग की तैयारी करवाते हैं और उसके अंतर्गत एक विषय है Madhya Pradesh विषय, जिसकी तैयारी मैं करवाता हूं Atharva Academy के अंतर्गत, जिसमें यूनिट नंबर तीन का एक टॉपिक है Madhya Pradesh के भौतिक प्रदेश, या वहाँ पर लिखा है पर्वत पठार। उससे संबंध में आज एक छोटा टॉपिक हम लेने वाले हैं और उसको मैं समझाने का आपको प्रयास करूंगा। जैसा कि टॉपिक का नाम है Madhya Pradesh के भौतिक प्रदेश या प्राकृतिक प्रदेश। इसका मतलब क्या कि जो Madhya Pradesh का जो हमारा क्षेत्र है यह प्राकृतिक रूप से कितने प्रकारों से विभाजित है या भौगोलिक रूप से यहाँ पर किस किस प्रकार के क्षेत्र पाए जाते हैं, इनके ऊपर यहाँ पर हम चर्चा करेंगे। तो नंबर वन यहाँ पर बात हमको जानना है कि Madhya Pradesh जो सब Madhya Pradesh जो हमारा राज्य है यह मुख्यतः तीन भौगोलिक प्रदेशों में बटा हुआ है या तीन भौतिक प्रदेशों में बटा हुआ है, जिसमें से नंबर वन हमारा आता है मध्य उच्च प्रदेश, नंबर दो है सतपुड़ा मैकल पर्वत श्रेणी और नंबर तीन है पूर्वी पठार, जिसे हम कहते हैं बघेलखंड का पठार। तो याद रखना, Madhya Pradesh मुख्यतः तीन भौतिक प्रदेशों में बटा हुआ है, तीन प्राकृतिक प्रदेशों में बटा हुआ है, जो भी शब्द वहां पर यूज हो। फिर उसके पश्चात अगर देखें तो जो हमारा मध्य उच्च प्रदेश है इसको पुनः पांच भागों में बांटा है, जैसे कि एक है हमारा मालवा का पठार, एक है मध्य भारत का पठार, तीसरा हमारा यहाँ पर बुंदेलखंड का पठार, चौथा है रीवा पन्ना का पठार और पांचवा है नर्मदा सोन घाटी प्रदेश। अब यहाँ से जो प्रश्न हमारे लिए बन सकते हैं उसके ऊपर थोड़ी चर्चा करते हैं। जैसे कि पहला प्रश्न हमारे लिए यही बनेगा कि Madhya Pradesh मुख्यतः कितने भौतिक प्रदेशों में बटा हुआ है। तो मैंने अभी आपको बताया कि Madhya Pradesh मुख्यतः अगर शब्द यूज किया जाए तो मुख्यतः तीन भौतिक प्रदेशों में बटा हुआ है। फिर अगर आपसे पूछे कि मध्य उच्च प्रदेश कितने भौतिक प्रदेशों में बटा हुआ है या मध्य उच्च प्रदेश कितने भागों में बटा हुआ है, तो यहाँ पर इसका आंसर होगा पांच। अब उसके बाद अगर पूछ लिया जाए कि Madhya Pradesh, अगर पूछ लिया जाए कि Madhya Pradesh कुल कितने भौतिक प्रदेशों में बटा हुआ है, कुल कितने भौतिक प्रदेशों में बटा हुआ है, अगर यहाँ पर शब्द यूज करें कुल कितने भौतिक प्रदेश है, कुल कितने भौतिक प्रदेश Madhya Pradesh में, तो फिर इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सात। हमने अभी देखा कि Madhya Pradesh मुख्यतः कितने भौतिक प्रदेशों में, तो तीन, लेकिन कुल कितने भौतिक प्रदेश है हमारे यहाँ पर, तो सात। कैसे हो गए सात? जैसे यहाँ पर हम बात करें कि पांच भौतिक प्रदेश तो हमारे पास यहाँ पर है, जैसे कि एक है मालवा का पठार, फिर एक है मध्य भारत का पठार, एक है बुंदेलखंड का पठार, एक है रीवा पन्ना का पठार और पांचवा है नर्मदा सोन घाटी क्षेत्र।
और उसके बाद सतपुड़ा मैकल पर्वतीय क्षेत्र और एक है आपका बघेलखंड का पठार। इस प्रकार Madhya Pradesh कुल सात भौतिक प्रदेशों में बटा हुआ है। तो यहाँ से इस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में बन सकते हैं कि कितने भौतिक प्रदेशों में बटा हुआ है। क्लियर? सातों भौतिक प्रदेशों को हमको यहाँ पर याद रखना है। सात भौतिक प्रदेश कौन कौन से हैं, जरा इसका एक मैप देख लेते हैं कहाँ कहाँ पर किस किस प्रकार के भौतिक प्रदेश हमारे यहाँ पर फैले हुए हैं। जैसे हमने कहा कि Madhya Pradesh मुख्यतः तीन और कुल सात भौतिक प्रदेश में, तो सात भौतिक प्रदेश की बात करें तो एक है आपका मालवा का पठार। ये जो येलो रंग आपको दिखाई दे रहा है ये है पूरा मालवा का क्षेत्र या मालवा का पठार। नंबर दो की बात करें तो यहाँ पर जो आपको क्षेत्र दिखाई दे रहा है पिंक वाला, ये है मध्य भारत का पठार। नंबर तीन की बात करें तो ये है आपका बुंदेलखंड का पठार। फिर नंबर चार की बात करें तो ये है रीवा पन्ना का पठार। फिर यहाँ से लेकर पश्चिम से पूर्व तक ये क्षेत्र फैला हुआ है नर्मदा सोन घाटी प्रदेश, और इसी के दक्षिण में है सतपुड़ा मेकल पर्वतीय क्षेत्र, और फिर यहाँ पर है आपका सातवें नंबर का है बघेलखंड का पठार। तो ये सात भौतिक प्रदेश हमारे Madhya Pradesh में है, या Madhya Pradesh सात भौतिक प्रदेशों में बटा हुआ है। इन सातों भौतिक प्रदेशों की अपनी अपनी विशेषताएं हैं, इन सभी को डिटेल में हम पढ़ते हैं, जिसमें से नंबर वन हम बात करें, जिसकी बात करेंगे यहाँ पर मालवा के पठार की। एक एक भौतिक प्रदेश हमको यहाँ पर विस्तार से पढ़ना है, जिसके बारे में प्रश्न एग्जाम में बनते हैं। सात भौतिक प्रदेश में से एक भौतिक प्रदेश है मालवा का पठार। सबसे पहले इसके अगर बात करें तो इसका जो निर्माण हुआ वो ज्वालामुखी के लावा से, मतलब ज्वालामुखी का जो विस्फोट हुआ और इस विस्फोट से जो लावा बाहर निकला, इस लावा के जमाव से यहाँ पर जो निर्माण हुआ वो किसका हुआ है, मालवा के पठार का। तो मालवा के पठार का निर्माण किससे हुआ तो आपसे पूछेगा, लावा से हुआ है, ज्वालामुखी के लावा से। अब ज्वालामुखी का लावा जो यहाँ पर विस्फोट हुआ, जो बाहर निकला, अब ये दूर दूर तक यहाँ पर फैलता रहा, जगह जगह पर ऐसे विस्फोट हुए और ये लावा कई सालों तक, कई सालों का मतलब ज्योग्राफी में जब भी ऐसा शब्द यूज हो, लाखों करोड़ों सालों तक यहाँ पर लावा पड़ा रहा। और लावा जब पड़ा रहा तो इसमें भौतिक और रासायनिक प्रक्रिया हुई, जिसके कारण ये लावा जो है यह चट्टानों में बदला और यहाँ पर चट्टानें बने आगे जाकर बेसाल्ट चट्टानें। तो यहाँ पर ध्यान रखना, सबसे पहले तो बात ये करते हैं कि निर्माण की। तो ज्वालामुखी का लावा से निर्माण हुआ, लेकिन निर्माण हुआ कब, तो ये आपसे पूछे कब हुआ, तो क्रेटेशियस युग या फिर मेसोजोइक कल्प में इसका निर्माण हुआ। मतलब ये जो कल्प है, इस कल्प को हमने कई युगों में बांटा है, इसमें दो चार युग आ जाते हैं। तो मेसोजोइक कल्प का क्रेटेशियस युग में इसका निर्माण हुआ है, ये हम कह सकते हैं।
अब यहाँ पर निर्माण कैसे हुआ, तो मैंने कहा कि ज्वालामुखी के लावा से हुआ और लावा से यहाँ पर आगे चलकर बेसाल्ट चट्टानों का निर्माण हुआ, बेसाल्ट चट्टानों का निर्माण हुआ। तो आपसे अगर पूछे कि मालवा के पठार में किस प्रकार की चट्टानें पाई जाती है, तो बेसाल्ट चट्टानें पाई जाती है। और बेसाल्ट चट्टानों का निर्माण किससे हुआ, तो हम कह सकते हैं कि ज्वालामुखी के लावा से यहाँ पर बेसाल्ट चट्टानें बनी। और इन जो बेसाल्ट चट्टानें यहाँ पर बनी, इससे यहाँ पर एक संरचना बनी है, वो संरचना का आपको नाम याद रखना है। तो वो संरचना यहाँ पर डक्कन ट्रैप की संरचना, डक्कन ट्रैप संरचना। मालवा के पठार में किस प्रकार की संरचना पाई जाती है, तो डक्कन ट्रैप संरचना पाई जाती है, या फिर हम कहें कि यहाँ पर बेसाल्ट चट्टानें पाई जाती है, या इन बेसाल्ट चट्टानों की संरचना को क्या कहा जाता है, डक्कन ट्रैप संरचना कहा जाता है। तो हमने मालवा के पठार में पहला पॉइंट समझा है और ये देखा है कि मालवा के पठार का निर्माण किस प्रकार से हुआ है। तो निर्माण हुआ है ज्वालामुखी के लावा से, लावा से यहाँ पर बेसाल्ट चट्टानें बनी, जिसकी संरचना को कहा है डक्कन ट्रैप संरचना। और यह कब निर्माण हुआ इसका, इस प्रकार की प्रोसेस कब हुई, तो मैंने कहा क्रेटेशियस युग या फिर मेसोजोइक कल्प, या मेसोजोइक कल्प के क्रेटेशियस युग में इसका निर्माण हुआ है। अब ये तो हमने समझ लिया कि यहाँ पर लावा और लावा से बेसाल्ट चट्टानें बनी। अब बेसाल्ट चट्टानें पड़ी रही धरातल के ऊपर, फिर इसमें वापस भौतिक रासायनिक प्रक्रिया हुई, या फिर इसे कहें अपेक्षिकी प्रक्रिया हुई, जिसके कारण जो आपकी बेसाल्ट चट्टान है इसकी ऊपरी परत जो है वो उसमें टूट फूट हो गई, या वह बेसाल्ट चट्टान की जो ऊपरी परत है वो बारीक बारीक कणों में विभाजित हो गई। इसके कारण यहाँ पर जो मिट्टी बनी वो बनी मिट्टी जो बनी वह काली मिट्टी बनी है। तो यहाँ पर अगला पॉइंट हमको ये ध्यान देना है कि मालवा के पठार में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, तो वो पाई जाती है काली मिट्टी। तो अभी हमने यहाँ पर समझा कि मालवा के पठार का निर्माण कैसे हुआ है, तो मैंने कहा ज्वालामुखी के लावा से, और इस लावा से आगे चलकर यहाँ पर चट्टानें कैसी बनी है, बेसाल्ट चट्टानें। इन बेसाल्ट चट्टानों में अपक्षय की प्रक्रिया हुई, अपक्षय की प्रक्रिया, या फिर हम इसको सामान्य भाषा में कह सकते हैं टूट फूट हुई, टूट फूट। क्या कह सकते हैं कि बेसाल्ट चट्टान की जो ऊपरी परत है इसमें अपेक्षित की प्रक्रिया हुई, मतलब जो ऊपरी जो चट्टान है, ऊपरी जो परत है वह छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित हो गई, फिर छोटे टुकड़े और छोटे टुकड़े में विभाजित हो गए। इस प्रकार यहाँ पर बारीक बारीक कण बन गए और बारीक बारीक कण को हमने यहाँ पर क्या कहा, वो कहा काली मिट्टी। तो यहाँ पर ये जो चट्टान थी इसके बारीक बारीक कण हुए, तो इसको हमने क्या कहा यहाँ पर, काली मिट्टी। तो ध्यान रखना कि मालवा के पठार में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, तो काली मिट्टी पाई जाती है। फिर आपसे पूछेगा कि काली मिट्टी का निर्माण किससे हुआ, तो बेसाल्ट चट्टानों से हुआ है।
ठीक है, या फिर लावा भी दे सकता है, जैसा भी वहाँ पर है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो मालवा का पठार है या Madhya Pradesh का जो पश्चिमी क्षेत्र है, इस पूरे संपूर्ण पश्चिमी क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है। वो चाहे मालवा का पठार हो, वो चाहे निमाड़ क्षेत्र हो, चाहे नर्मदा घाटी क्षेत्र हो, चाहे पश्चिमी सतपुड़ा क्षेत्र हो, इस पूरे पश्चिमी क्षेत्र में काली मिट्टी देखी जाती है। तो हमने यहाँ पर दो पॉइंट समझा। सबसे पहले मालवा के पठार का निर्माण, फिर मालवा के पठार के निर्माण के बाद यहाँ पर जो मिट्टी बनी वो कैसी बनी, काली मिट्टी। अब बात करते हैं यहाँ पर कि हमने यहाँ पर देखा कि Madhya Pradesh में सात जो भौतिक प्रदेश है, इन सातों भौतिक प्रदेश में सबसे बड़ा जो भौतिक प्रदेश है वो मालवा का पठार ही है। क्षेत्रफल के आधार पर अगर देखा जाए तो भौगोलिक रूप से सबसे बड़ा भौतिक प्रदेश कौन सा है, मालवा का पठार, जिसका क्षेत्रफल है डबल एट ट्रिपल टू वर्ग किलोमीटर, डबल एट ट्रिपल टू वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर फैला हुआ है, जो Madhya Pradesh की टोटल भूमि का लगभग 28% भाग अपने पास रखता है। मतलब Madhya Pradesh की कुल भूमि का 28% भाग किसके पास है, तो मालवा के पठार पर है। मालवा के पठार की एक और विशेषता है कि यहाँ पर गेहूं का उत्पादन अच्छा होता है, या सातों भौतिक प्रदेश में गेहूं का उत्पादन बहुत अच्छा या सबसे ज़्यादा होता है। इसके कारण मालवा के पठार को क्या कहा जाता है, गेहूं की डलिया या फिर गेहूं का भंडार भी कहा जाता है। तो हमने यहाँ पर क्या सीखा कि सातों भौतिक प्रदेश में क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा भौतिक प्रदेश कौन सा है, मालवा का पठार, जिसका क्षेत्रफल आपसे एग्जाम में जरूर पूछ सकता है। डबल एट ट्रिपल टू वर्ग किलोमीटर है, जो कि पूरे Madhya Pradesh की भूमि का 28% भाग पर लगभग फैला हुआ है। और गेहूं के उत्पादन के कारण यहाँ पर गेहूं की डलिया या गेहूं का भंडार कहा जाता है। अब बात करते हैं कि जो डबल एट ट्रिपल टू वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है या 28% भाग है, यह कहाँ कहाँ पर है या मालवा के पठार का विस्तार कहाँ कहाँ पर है। तो अगर हम राजनीतिक रूप से देखें या फिर जिले वाइज देखें कि कौन कौन से जिले में मालवा का पठार फैला हुआ है, तो ये जो आपको क्षेत्र हाईलाइट हो रहा है, इस पूरे क्षेत्र में मालवा का पठार फैला हुआ है। जैसे कि हम बात करें यहाँ पर नीमच का क्षेत्र छोड़ दिया जाए तो मंदसौर, रतलाम, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, Indore, देवास, उज्जैन, शाजापुर, आगरमालवा, राजगढ़, सीहोर, भोपाल, विदिशा, रायसेन और कुछ भाग जो है वह सागर का, कुछ भाग अशोकनगर का और कुछ भाग जो है वह गुना का इसमें आता है। गुना का दक्षिणी भाग इसमें आता है, अशोकनगर का पश्चिमी क्षेत्र इसमें आता है, सागर का भी पश्चिमी क्षेत्र मालवा के पठार में आता है और बाकी जो क्षेत्र बचा है वह दूसरे भौतिक प्रदेश में आते हैं। तो गुना का कुछ क्षेत्र छोड़ दिया जाए, अशोकनगर का कुछ क्षेत्र छोड़ दिया जाए, सागर का भी कुछ क्षेत्र छोड़ दिया जाए तो बाकी मालवा के पठार के अंतर्गत आता है। यानी कि मालवा का जो पठार है वह मंदसौर, रतलाम, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, Indore, देवास, उज्जैन, आगर मालवा, शाजापुर, राजगढ़, सीहोर, भोपाल, विदिशा, रायसेन और कुछ भाग सागर, अशोकनगर, गुना, इतने लगभग 17-18 जिलों में पूर्ण रूप से या कुछ जिलों में आंशिक रूप से मालवा का पठार फैला हुआ है। अब यहाँ पर प्रश्न क्या बनता है, जैसे प्रश्न आपसे पूछेगा, चार ऑप्शन देकर पूछेगा कि इनमें से किस जिले में मालवा का पठार फैला हुआ है, तो यहाँ पर चार जिले आपके पास होंगे। जैसे मान लो उसने दे दिया कि उमरिया दे दिया, इधर छिंदवाड़ा दे दिया, भिंड दे दिया और शाजापुर दे दिया, कहेगा इसमें से कौन सा जिला मालवा के पठार के अंतर्गत आता है, तो हमको यहाँ पर इन जिलों में से एक आध नाम वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो ये जो पूरा क्षेत्र है, ये पूरा जो क्षेत्र है, यह मालवा के पठार का पूरा क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है। क्लियर। फिर उसके पश्चात अगर आप भौगोलिक रूप से देखें कि मालवा के पठार के आसपास में कौन-कौन से भौतिक प्रदेश हैं या मालवा के पठार की सीमा किन-किन भौतिक प्रदेशों से लगती है, तो इसके बारे में समझना कि जैसे यहाँ पर ये हमारा मालवा का पठार, अब इस मालवा के पठार की अगर बात करें तो इसके उत्तर में अगर देखा जाए तो वो है मध्य भारत का पठार। मालवा के पठार के उत्तर में है मध्य भारत का पठार, मध्य भारत का पठार दिखाई दे रहा है। फिर मालवा के पठार के उत्तर पूर्व में अगर देखा जाए तो वो यहाँ पर आपको है बुंदेलखंड का पठार, बुंदेलखंड का पठार, बुंदेलखंड पठार। मालवा के पूर्वी क्षेत्र में देखा जाए तो यहाँ पर है रीवा पन्ना का पठार। अगर हम इसके दक्षिण की बात करें तो दक्षिण में है नर्मदा घाटी क्षेत्र और एक तरफ गुजरात और राजस्थान की भूमि आ जाती है। मतलब जो मालवा का पठार है वह मध्य भारत के पठार से, बुंदेलखंड के पठार से, रीवा पन्ना के पठार से और नर्मदा सोन घाटी प्रदेश से घिरा हुआ है या इसके आसपास में भौतिक प्रदेश है। ये लॉजिकली प्रश्न है, एग्जाम में कैसा भी पूछा जा सकता है कि मालवा के पठार के दक्षिण में क्या है, उत्तर में क्या है, पश्चिम पूर्व में क्या है, इस प्रकार की बात वहां पर करेगा। तो ये तो हमको यहाँ पर इसका भौगोलिक विस्तार भी देख लिया, राजनीतिक विस्तार भी देख लिया। अब यहाँ पर एक चीज़ वो ध्यान देना कि मालवा के पठार में एक पर्वत श्रृंखला हमको दिखाई दे रही है। ये मालवा का पठार है और यहाँ पर एक पर्वतीय भाग आपको दिखाई दे रहा है। ये कभी-कभी पूछता है कि मालवा के पठार के दक्षिण में कौन सी पर्वत श्रृंखला है, तो वो पर्वत श्रृंखला का नाम है विंध्याचल पर्वत श्रेणी, विंध्याचल पर्वत श्रेणी, विंध्याचल पर्वत श्रेणी। मालवा के पठार के दक्षिण में विंध्याचल पर्वत श्रेणी देखने को मिलती है, ये आपसे पूछेगा, ठीक है, दक्षिण में विंध्याचल पर्वत श्रेणी है। फिर बात करें यहाँ पर कि मालवा के पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो देखो मालवा के पठार के दक्षिण में विंध्याचल पर्वत श्रेणी है और यहाँ पर विंध्याचल पर्वत श्रेणी का जो ऊंचा भाग होगा वही क्या होगी इसकी सबसे ऊंची चोटी। तो मालवा के पठार की सबसे ऊंची चोटी है सिगार, जिसकी ऊंचाई है 881 मीटर। दूसरी सबसे ऊंची चोटी यहाँ पर जानापाव और इनके निकट एक और महत्वपूर्ण चोटी का नाम है वो है धजारी। तो मालवा के पठार की तीन प्रमुख चोटियां जिसमें आपको सबसे ऊंची चोटी याद रखना है वो है सिगार। सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सिगार।
अब ये जो है ये विंध्याचल पर्वत श्रेणी की चोटियां हैं, क्योंकि विंध्याचल पर्वत श्रेणी का ही जो ऊंचा भाग होगा वही मालवा के पठार की सबसे ऊंचे स्थान होगा। अब विंध्याचल पर्वत श्रेणी तो पश्चिम से लेकर पूर्व तक फैली हुई है, तो ये कहाँ पर है? अच्छा, यहाँ पर है, यहाँ पर है या यहाँ पर है, कहाँ पर है, ये बताना पड़ेगा हमको। तो देखो ये जो चोटियाँ हैं, चाहे वो सिगार हो, चाहे जानापा हो, चाहे धजारी हो, ये तीनों की तीनों चोटियां हैं Indore जिले की विंध्याचल पर्वत श्रेणी में। और Indore जिले की भी हम कह सकते हैं महू तहसील, Indore जिले की महू तहसील की विंध्याचल पर्वत श्रेणी में, विंध्याचल, विंध्याचल पर्वत श्रेणी में, ठीक है। तो आपसे पूछे जानापाव चोटी कहाँ पर, हम कहेंगे Indore जिले की महू तहसील में है। जानापाव चोटी कौन सी पर्वत श्रृंखला में आती है, तो हम कहेंगे विंध्याचल पर्वत श्रेणी में आती है, या सतपुड़ा में आती है, अरावली में आती है, तो हम क्या कहेंगे विंध्याचल पर्वत श्रेणी का भाग है। तो मालवा के पठार की सबसे ऊंची चोटी सिगार है, और सिगार कहाँ पर है? Indore जिले की महू तहसील की विंध्याचल पर्वत श्रेणी का सबसे ऊंचा स्थान यहाँ पर देखने को मिलता है। क्लियर? तो ये सबसे ऊंची चोटी हो गई हमारी। फिर बात करते हैं जलवायु की, कि मालवा के पठार की जलवायु किस प्रकार की। देखो वैसे तो पूरे Madhya Pradesh की जो जलवायु है वो है उष्ण उष्णकटिबंधीय मानसूनी प्रकार की जलवायु है। अगर हम mp की जलवायु की बात करें, Madhya Pradesh mp की जलवायु की बात करें तो वो है हमारे यहाँ पर उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय मानसूनी, ये पूरे Madhya Pradesh की जलवायु का नाम है, उष्णकटिबंधीय मानसूनी प्रकार की। लेकिन जब हम क्षेत्रीय स्तर पर जाकर देखते हैं तो वहाँ पर कुछ अलग प्रकार के जलवायु का प्रभाव देखा जा सकता है। जैसे मालवा Madhya Pradesh के उत्तरी क्षेत्र में जाओगे, मध्य भारत, बुंदेलखंड, रीवा पन्ना, तो वहाँ पर एक अलग प्रकार की जलवायु का प्रभाव देखा जाएगा। नर्मदा घाटी क्षेत्र में जाओगे तो वहाँ पर अलग प्रकार की जलवायु का प्रभाव देखा जाएगा। तो स्थानीय स्तर पर जाकर देखें किसी विशेष क्षेत्र में, जैसे मालवा के पठार में, तो वहाँ पर सम प्रकार की जलवायु पाई जाती है। किसी प्रकार की? सम प्रकार की जलवायु। सम प्रकार की जलवायु का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर ग्रीष्म काल में सामान्य गर्मी होती है और शीतकाल में सामान्य ठंड होती है। मतलब ग्रीष्म काल में सामान्य टेम्परेचर, ग्रीष्म काल में सामान्य गर्मी, सामान्य गर्मी होती है और शीतकाल में सामान्य ठंड होती है। इसका मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर ग्रीष्म काल में सामान्य तापमान बना होता है और शीतकाल में सामान्य तापमान बना होता है। मतलब ग्रीष्म काल में तापमान बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं बना होता है और ग्रीष्म का शीतकाल में ठंड के दिनों में तापमान बहुत ज़्यादा कम नहीं होता है। इसके कारण यहाँ की जलवायु, मालवा के पठार की जलवायु को क्या कहा जाता है? सम प्रकार की जलवायु। और इसी विशेषता के कारण एक चीनी यात्री आया था, चीनी यात्री चीनी यात्री जिसका नाम था फाह्यान, चीन से आया था, एक विदेशी यात्री था फाह्यान। इसने मालवा की जलवायु को विश्व की सबसे अच्छी जलवायु, विश्व की श्रेष्ठ जलवायु का दर्जा दिया है। यह अपनी पुस्तक में मालवा की जलवायु का वर्णन किया है कि यहाँ की जलवायु विश्व की सबसे अच्छी जलवायु है। तो मालवा के पठार की जलवायु कैसी है? समप्रकार की जलवायु है और यहाँ पर ग्रीष्मकाल में सामान्य गर्मी, शीतकाल में सामान्य ठंड होती है। इसी विशेषता के कारण चीनी यात्री फाह्यान ने मालवा की जलवायु को सबसे अच्छी जलवायु का दर्जा दिया है। तो ये जलवायु यहाँ पर क्षेत्रीय स्तर पर देखें तो फिर इसके पश्चात मालवा के पठार की औसत वार्षिक वर्षा की बात करें तो देखो मालवा के पठार की औसत वार्षिक वर्षा जो है वह 75 से 125 सेंटीमीटर के आसपास होती है। औसत वार्षिक वर्षा पूरे वर्ष में 75 से 125 सेंटीमीटर वर्षा होती है। इसका मतलब क्या कि मालवा का जो पश्चिमी क्षेत्र है, इस पश्चिमी क्षेत्र में 75 सेंटीमीटर के आसपास वर्षा, और जैसे जैसे हम पूर्व की ओर आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे वर्षा की मात्रा बढ़ती जाती है। तो इधर वर्षा की मात्रा कम है और इधर अधिक वर्षा होती है पूर्वी क्षेत्र में। पूरे Madhya Pradesh में भी ध्यान रखना, पूरे Madhya Pradesh के पश्चिमी क्षेत्र में कम वर्षा होती है और पूर्वी क्षेत्र में अधिक वर्षा होती है। तो यानी कि हम ये कह सकते हैं कि कुछ क्षेत्र में 75 सेंटीमीटर, किसी में 90, किसी में 100, किसी में 125 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। तो 75 से 125 सेंटीमीटर तक मालवा के पठार में वर्षा होती है। पश्चिम से पूर्व की ओर वर्षा की मात्रा बढ़ती जाती है। अगर हम मालवा के पठार की कुछ प्रमुख नदियों की बात करें तो जैसे अभी हमने यहाँ पर देखा कि मालवा का जो क्षेत्र है वो इस प्रकार का आपको दिखाई देता है कि यहाँ पर मालवा का पठार का क्षेत्र है। तो यहाँ पर एक तो नदी बहती है माही। देखो अभी यहाँ पर नदी समझ में नहीं आएगी क्योंकि नदी का टॉपिक पढ़ेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पर समझ में आ जाएगी। अभी केवल हम प्रकार देख रहे हैं यहाँ पर कि किस प्रकार के प्रश्न बनते हैं। तो मालवा के पठार की एक नदी है माही, एक यहाँ पर बहती है चंबल, एक बहती है सिपरा, एक काली सिंध है, पार्वती है। ये कुछ प्रमुख नदियां हैं मालवा के पठार में बहने वाली। इसके अलावा इनकी छोटी मोटी सहायक नदियां बहुत सारी यहाँ पर बहती है। जब नदियां हम पढ़ेंगे तो वहाँ पर पता आपको चल जाएगा। देखो प्रश्न क्या बनता है, अगर वो कहेगा कि चार नदी के नाम देकर आपसे पूछेगा कि कौन सी नदी मालवा के पठार में बहती है या कौन सी नहीं बहती है। जैसे अगर मैं पूछूं कि मालवा के पठार में बहने वाली नदी कौन सी नहीं है, पहला ऑप्शन चंबल दे दिया, दूसरा सिपरा दे दिया, तीसरा पार्वती और चौथा दे दिया मैंने सोन नदी। तो सोन नदी जो है मालवा के पठार में नहीं बहती है क्योंकि सोन नदी तो बहती है यहाँ पर। तो इस प्रकार के प्रश्न आते हैं कि मालवा के पठार में कौन सी नदी बहती है और कौन सी नहीं बहती है, तो ये पर आपको काम आएगा। लेकिन इसके लिए आपको भौतिक प्रदेश और नदियाँ दोनों टॉपिक साथ में पढ़ना होंगे, उसके बाद यहाँ पर समझ में आएगा। इसके बाद ध्यान रखना कि मालवा के पठार का जो ढाल है यह उत्तर दिशा की ओर है। उत्तर दिशा की ओर ढाल कैसे पता चला?
हमको यहाँ पर जो नदियाँ बहती है उन नदियाँ के बहाव दिशा से पता चलता है कि इसका ढाल कैसा है, क्योंकि जल किधर बहता है, जहाँ उसको ढाल दिखाई देगा, जहाँ उसको ऊंचाई कम दिखाई देगी, उस दिशा की ओर बहता है। तो मालवा के पठार की जो नदियाँ हमने अभी देखी, इन नदियों का जो प्रवाह है ये दक्षिण से उत्तर दिशा की ओर है। चंबल नदी भी दक्षिण से उत्तर दिशा की ओर बहती है, सिपरा भी उत्तर दिशा की ओर बहती है, काली सिंध भी उत्तर दिशा की ओर बहती है, पार्वती भी उत्तर दिशा की ओर बहती है। यानी कि यहाँ का ढाल दक्षिण से उत्तर दिशा की ओर कम है, इसलिए हम कह सकते हैं कि मालवा के पठार का ढाल कैसा है, उत्तर, दक्षिण से उत्तर दिशा की ओर है। क्लियर? तो ये था हमारा मालवा का पठार, और आशा करता हूँ कि आप सभी को समझ में आया होगा। तो ये हमारे जो Madhya Pradesh के सात भौतिक प्रदेश है, इसमें से केवल एक भौतिक प्रदेश मैंने आपको बताया है, वो है मालवा का पठार। इसी प्रकार से हम बाकी छह भौतिक प्रदेश भी पढ़ेंगे। ठीक है, आज के लिए यहीं पर क्लास रोक रहा हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.